नवश्कार मैं हूँ सूकृती रोय चैटर जी और बोल्स का इम्याफ सभी का स्वागत है लॉंग का साधारन फूल जिसका वैसे तो इस्तमाल मसाले की रूप में खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है लेकिन इसके अलावा लॉंग सेहत से लेकर चहरे और बालों तक की सभी वरिशानियों को भी दूर करने में बहुत ही कारगर है क्योंकि इसमें एंटि आक्सिडेंट्स, वाइबर, विटामेंज और खनिच की भरपूर मात्रा होती है इसका प्रयोग साबुत करें, पाउडर के रूप में करें या फिर तेल के रूप में, हर तरह से है ये फायदेमाद बैतरीन हेर कंडिशनर लॉंग का तेल बहुत ही अच्छा हेर कंडिशनर होता है, बस इसके लिए लॉंग की दो से तीन बूंद को ओल वॉयल में मिलाकर, गीले बालों में लगा लें अब बालों को टावल या किसी भी कपड़े से लपेट कर 10 से 15 मिनट तक रखें बाल सूखने के बाद कंगी कर लें कील मुहासे होंगे दूर कील मुहासे की समस्या से जूज रहे लोगों के लिए लॉंग का तेल बहुत ही फायदेमंद होता है इसके लिए क्रीम में लॉंग के तेल की 2 से 3 बूंद मिलाकर उसे पिंपल वाली जगा पर लगाए दूप में जाना अवाइड करें और साथ ही इस पर संस्क्रीन लगाना भूलेना दीरे दीरे पिंपल आपके चहरे से पूरी तरह से गायब हो जाएगा दर्द में दिलाएं राहत एंटी इंफलमेट्री ततों की वज़े से लॉंग का तेल सिरदर्द कांदर्द जोडों के दर्द के अलावा सूजन और जलन से भी राहत दिलाता है सिरदर्द के लिए एक चम्मच, सी सॉल्ट, तीन बूंद लॉंग के तेल और दो चम्मच नारियल या बादाम के तेल को एक साथ मिक्स करें और इससे सिर्की मसाज करें वही कान दर्द को ठीक करने के लिए दो चमश तिल के तेल, तीन बूंद लॉंग तेल को मिक्स कर हलका गरम कर ले अब इसे कॉटन या इयरबट की सहायता से कानों में डाले थोड़ी देर में ही आपको आराम मिल जाएगा बालों का गिरना करेकम लॉंग का तेल बलड सरकुलेशन बढ़ाने का काम करता है इसलिए गिरते बालों की समस्या को दूर करने के लिए उनकी ग्रोथ में भी बहुत फायदेमंद है इसके लिए श्रैंपू करने से पहले लॉंग के तेल को कुछ देर के लिए बालों में लगा कर रखें पेट की प्राबलम होगी दूर अपच, पेट, पूलना, गैस जैसी कई परशानियों का बहतरीन इलाज है लॉंग का तेल इसके अलावा उबकाई और उल्टी महसूस करने पर भी लॉंग के तेल से इसे दूर किया जा सकता है तलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी ही कई अन्य जानकारियों के लिए बन रही है हमारे साथ